हेलो फ्रेंड, मैं आर के एक बार फिर से आपका इस हमारे YouTube channel B S C bio Wallah में स्वागत। दोस्तों, पिछले लेक्चर में मैंने फाइव इस माइक्रोस्कोप के बारे में डिस्कस कर लिया था, यानी कि मैंने अभी तक टोटल पाँच माइक्रोस्कोप के बारे में बता दिया है। आज हम लास्ट और छठवें माइक्रोस्कोप के बारे में बात करेंगे, जिसका नाम है लाइट माइक्रोस्कोप। लाइट माइक्रोस्कोप के बारे में आज लोग हम लोग स्टडी करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं लाइट माइक्रोस्कोप का। तो लाइट माइक्रोस्कोप एक ऐसी माइक्रोस्कोप है जिसके द्वारा आप बहुत ही बहुत ही क्लियर इमेज किसी भी स्पॉट का, किसी भी सैंपल का देख सकते हैं। ठीक, जैसे मान लीजिए आपको किसी प्लांट का टीएस देखना हो, ठीक, टीएस देखना हो, ट्रांसफर सेक्शन देखना हो, तो आप अगर light microscope sorry electron microscope के द्वारा देखते हैं तो आपको बहुत ही क्लियर इमेज दिखाई पड़ती है। जबकि लाइट माइक्रोस्कोप में अदर माइक्रोस्कोप जो मैंने बताया था उतनी क्लियर इमेज नहीं दिखाई पड़ती है। तो लाइट माइक्रोस्कोप की जो रिजॉल्विंग पावर होती है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। ठीक, और जो electron microscope है, आप इसमें किसी भी, मान लीजिए आप टी एस ही देख रहे हैं किसी प्लांट का, तो आप वहाँ तक का स्ट्रक्चर देख सकते हैं, कहाँ तक का, आप यहाँ तक का कि उसके फ्लोर, मतलब जाइलम फ्लोम तक का स्ट्रक्चर आप बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। ठीक, और आपको बता दें तो ये सबसे ज़्यादा महँगा मिलने वाला माइक्रोस्कोप है, जिसका उपयोग साइंटिस्ट लोग करते हैं। यानी कि किसी का अगर आपको इंटरनल स्ट्रक्चर देखना हो, किसी इस, अ, किसी मतलब स्पॉट का, आपको माइकोप्लाज्मा, बैक्टीरिया, वायरस का अगर कल्चर को देखना हो तो आप माइक्रो, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के द्वारा आसानी से देख सकते हैं। जो हमको दिखाई ही नहीं पड़ती, आप वायरस बैक्टीरिया जो हमको दिखाई नहीं पड़ती, आप इसके माध्यम से बहुत ही क्लियर कट इमेज देख सकते हैं। और लाइट माइक्रोस्कोप का उपयोग ज़्यादातर जो है कि फॉरेंसिक लैब में की जाती है। और पॉलन ग्रेन का अगर स्ट्रक्चर देखना हो आपको, ठीक, आप इसके द्वारा देख सकते हैं। सेल ऑर्गेनेल्स के अंदर कौन-कौन सी पार्ट है आप उसको देख सकते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर कैसा वो देख सकते हैं, और आप क्लोरोप्लास्ट देख सकते हैं। तो आप बहुत सारे स्ट्रक्चर देख सकते हैं किसके थ्रू, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के द्वारा। तो आइए कुछ इसके लगा, बात कर लेते हैं कि जो कुछ लिखा गया है, आइए उसको देख लेते हैं। तो electron microscope is a microscope. तो मान लीजिए आपको पता है कि सभी माइक्रोस्कोप तो है ही, चाहे वो इलेक्ट्रॉन हो, चाहे वो लाइट माइक्रोस्कोप हो, चाहे डार्क फील्ड माइक्रोस्कोप, चाहे कॉन्फोकल माइक्रोस्कोप हो, ठीक, चाहे फ्लोरेसेंस माइक्रोस्कोप हो, सभी माइक्रोस्कोप है एक प्रकार का। बट क्या होता है कि सभी के जो रिजॉल्विंग पावर होती है, देखने की क्षमता जो होती है, ठीक, वो थोड़ा सा डिफरेंस होता है। इसीलिए एक के बाद एक माइक्रोस्कोप की खोज की गई थी।
तो इसी सेंस में कुछ बातें लिखी गई हैं। Electron microscope is microscope that use the beam of electric electron as source of illumination as the wavelength of an electron can be up to, यानी कि जो इसका वो होता है वेवलेंथ होता है वो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की तरह बहुत ही मतलब इसका जो वेवलेंथ होता है बहुत अच्छा होता है, यानी कि वो एक lakh time shorter than visible light photos होती है, यानी कि एक लाख तक का ये जो है कि विजिबल यानी कि आसानी से दिखाता है, ठीक, फोटोज़ का। Electron microscope have a higher resolving power, यानी कि जो ये लाइट माइक्रोस्कोप है, सॉरी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, इसकी रिजॉल्विंग पावर बहुत ही अच्छी होती है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। देन लाइट माइक्रोस्कोप, यानी कि लाइट माइक्रोस्कोप से काफ़ी गुना अच्छा होता है। That can reveal the structure of small object. Electron microscope magnify the image एक lakh to ten lakh time larger. तो यानी कि ये है कि मतलब आप light microscope sorry electron microscope से आप किसी भी इमेज का कोई भी सिम्पटम हो, कोई भी स्पॉट हो, कोई भी स्पीसीज हो, कोई भी चीज़ हो, आप उसका एक लाख से कितने लाख से, एक लाख से, एक लाख से आप टेन लाख, दस लाख तक का इमेज आप क्लियर देख सकते हैं, यानी कि दस लाख गुना उसको मतलब क्लियर करके दिखा देता है, ठीक। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, तो जो लाइट सॉरी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप था, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज discovered by electron microscope Kunal and Raska. Kunal and Raska दो वैज्ञानिक थे, दो साइंटिस्ट थे, इन्होंने मिलके सन 1931 में किसकी खोज की? इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की, ठीक। Later on different type of electron microscope have been invented by scientist, और उसके बाद बहुत सारे माइक्रोस्कोप की भी खोज हुई थी। तो आइए अब देखते हैं स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोस्कोप का, कि लाइट माइक्रोस्कोप का किस प्रकार से स्ट्रक्चर बनता है, ठीक। An electron microscope is consist of two magnification lens, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप होता है उसमें दो प्रकार के लेंस पाए जाते हैं। तो पहला होता है कंडेंसिंग लेंस, ठीक, जो क्या करता है, जो specimen holder electron gun as a focusing aperture, यानी कि ये जो है कि इलेक्ट्रॉन जो होल्डर स्पेसिमेन होता है उस पर ये फोकस करता है। तो electron microscope is mainly use for the absorb the internal structure of cell, ultra structure of cell. हाँ, तो जो ये मतलब लाइट इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है तो सबसे ज़्यादा मतलब वाइडली यूज किसमें किया था? अल्ट्रा स्ट्रक्चर देखने में। किसी भी चीज़ का अल्ट्रा स्ट्रक्चर देखने के लिए, मान लीजिए वो सेल हो गया, ठीक, सेल हो गया, और न्यूक्लियो न्यूक्लियोलस हो गया, डीएनए आरएनए हुए, ठीक, प्रोटीन्स हुए, विटामिन्स हुए, ठीक, लिपिड हुए, तो ये सब का जो है कि अल्ट्रा स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। और आप किसी सेल का इंटरनल स्ट्रक्चर देखना चाहते हैं, किसी सेल ऑर्गेनेल्स का आप इंटरनल स्ट्रक्चर देख सकते हैं। उसके लिए काफ़ी अच्छा ये यूज़फुल होता है। क्या किसके लिए? इंटरनल स्ट्रक्चर देखने के लिए। किसकी स्ट्रक्चर? इंटरनल स्ट्रक्चर आप सेल की देख सकते हैं, ठीक, सेल ऑर्गेनेल्स का देख सकते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं इसके डायग्राम को। देखिए जो ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप होता है, ठीक, इसमें ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ आपको लाइट की आवश्यकता होती है, ठीक, और वहीं से आपको भी इमेज दिखाई भी पड़ेगी, ठीक। तो नीचे से समझते हैं, ये देखिए एक स्क्रीन होती है, ठीक, इस स्क्रीन पे, इस स्क्रीन पे क्या होता है, इस स्क्रीन पे हमको दिखाई पड़ता है, ठीक, इस स्क्रीन पे दिखाई पड़ता है। इस स्क्रीन के ऊपर यानी कि जो फ्लोरेसेंट स्क्रीन है उसके ऊपर एक ऑब्जेक्टिव लेंस पाया जाता है, ठीक। ऑब्जेक्टिव लेंस में यानी कि ऑब्जेक्ट को लेंस यानी कि ऑब्जेक्ट के ऊपर ये पड़ता है इसका फोकस, ठीक। ये इंटरमीडिएट लेंस होते हैं, इंटरमीडिएट लेंस होता है। उसके बाद इसके अंदर सिलेक्टिव अपर्चर होते हैं, ठीक, ऑब्जेक्टिव अपर्चर होते हैं, ऑब्जेक्टिव लेंस होता है, ठीक। ऑब्जेक्टिव यानी इसमें दो टाइप के ऑब्जेक्टिव लेंस होते हैं, यानी कि एक बार इमेज थोड़ी बड़ी होती है, फिर उस पर उससे बड़ी होती है, फिर उससे बड़ी होती है, इसलिए इसमें कई प्रकार के लेंस लगे हुए होते हैं, यानी कि इमेज को बड़ा करने के लिए, ठीक। डिफ जब एक, एक की मैग्नीफिकेशन पावर थोड़ा सा हल्का होगा, फिर दूसरे का और हाई होगा, दूसरे का और हाई होगा, तो इस प्रकार से इसमें कई टाइप के लेंस लगे होते हैं, ठीक। यहाँ पे आपका सैंपल रखा जाता है, ठीक, यहाँ पे आपका सैंपल रखा जाता है। उसके बाद ऊपर एक कंडेंसर होता है, अपर्चर कंडेंसर, ठीक, उसके ऊपर आपको कंडेंसर लेंस देखने को मिलता है। और यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन सोर्स यानी कि लाइट की सोर्स होती है, ठीक, यहाँ पे लाइट होती है जिसके द्वारा ये दिखाई पड़ते हैं, ठीक। ये यहाँ पे लाइट होती है, उसके ठीक नीचे क्या होता है, कंडेंसर लगे होते हैं, ठीक। कंडेंसर के नीचे क्या होता है, अपर्चर होते हैं, ये रहा, ठीक, कंडेंसर अपर्चर होते हैं। इस प्रकार से आपको फिगर बनाना होता है, ठीक। ऊपर इलेक्ट्रॉन सोर्स होता है यानी कि लाइट सोर्स दिखती है, नीचे दो टाइप के कंडेंसर लगे होते हैं, ठीक। फिर कंडेंसर अपर्चर होता है, ठीक, जो मतलब जूम आउट और जूम करने के लिए होते हैं। ये इस सैंपल, सैंपल रखने के लिए, यानी कि यहाँ पे आप कोई भी जो भी देखना हो आपको वो स्पेसिमेन रखेंगे। फिर उसके नीचे ऑब्जेक्टिव लेंस होता है, फिर ऑब्जेक्टिव, फिर ऑब्जेक्टिव लेंस होता है, फिर ऑब्जेक्टिव अपर्चर होते हैं, ठीक। सिलेक्टेड एरिया अपर्चर, आपको मतलब यहाँ पे सिलेक्टेड एरिया को सिलेक्ट करने के लिए एक प्रकार का क्या होती है, अपर्चर पाया जाता है, जिसके हिसाब से आप मतलब जिसके द्वारा आप अपने जो है कि उसको सेट कर देते हैं, ठीक। इंटरमीडिएट लेंस होता है, ठीक, उसके बाद आप ऑब्जेक्टिव लेंस होते हैं, फिर यहाँ पे फ्लुएंस स्क्रीन होता है जो आपको दिखाई पड़ती है यहाँ पे, ठीक।
तो ये डायग्राम रहा किसका, इमेज का। तो यही इमेज किसका होता है, ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का। तो आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Electron microscope function like their optical counterparts, except, except they that they use for the focus the beam of electron which pass through the different type of lenses, condenser, finally reach on the fluorescent screen of image formation and composition of structure. तो इसमें ये बताया कि, कि जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप होता है वो ऑप्टिकल यानी कि एक, एक लाइट से एक वेव लेंथ से होते हुए, ठीक, एक मतलब एक कंडेंसर आएगी, कंडेंसर को मतलब दो मतलब लेंस होगा, लेंस से होते हुए कंडेंसर आएगा। तो यही सब बातें बताई थी जो ऊपर है कि यहाँ से कंडेंसर में जाएगा, कंडेंसर से लेंस में जाएगा, लेंस में अपर्चर में जाएगा, अपर्चर से फिर किस में जाएगा, इंटरमीडिएट में जाएगा। तो यही चीज़ बता रहे हैं इसमें कि वहाँ से पहुँचते पहुँचते कंडेंसर लेंस से होते हुए कहाँ जाएगी, फाइनली, फाइनली वो कहाँ पहुँच जाती है, फाइनली वो पहुँच जाती है आपकी क्या, कहाँ पे, फ्लोरेसेंट स्क्रीन पे, स्क्रीन पे पहुँच जाती है जहाँ पे हमको इमेज का फॉर्मेशन, जहाँ पे इमेज दिखाई पड़ती है। हाँ, power of electron microscope, electron microscope का पावर देख रहे हैं। तो the electron microscope can magnify the image formation 1 million to five, sorry, fifty, fifty million more than their normal size. यानी कि जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप होते हैं, ठीक, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में जैसे आप इसमें जो इमेज होती है, इमेज जैसे मान लीजिए किसी चीज़ का आप इमेज देख रहे हैं, किसी को आप मतलब इस पर देख रहे हैं अल्ट्रा स्ट्रक्चर माइक्रोस्कोप से, तो उसमें एक मिलियन से लेके, एक मिलियन से लेके पचास मिलियन तक, एक मिलियन से लेके पचास मिलियन तक आप क्या कर सकते हैं, इसके इमेज को क्लियर करके देख सकते हैं, यानी कि इतना बड़ा दिखाई पड़ता, पड़ता है। टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप दो टाइप के होते हैं, पहला होता है ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप और दूसरा होता है सेकेंडरी, अ, स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, ठीक। तो जो इस, अ, ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप होता है ये एक प्रकार की टेक्निक है, ठीक। Transmission to the from the image, जिसमें क्या है, कुछ सेंटेंस लिखे गए हैं। The transmission electron microscope इस माइक्रोस्कोप टेक्निक, ठीक, ये माइक्रोस्कोप टेक्निक है in which a beam of electron, यानी कि सूर्य की मतलब कोई भी प्रकाश होगा, इलेक्ट्रॉन की जो लाइट होती है is transmitted to the specimen, जो कि जो आप सैंपल रखे होते हैं उसके, उसको भेजते हुए आगे बढ़ती है, ठीक, उसको भेजते हुए आगे बढ़ते transmission to the to a specimen to the form a image, और एक इमेज का फॉर्मेशन होता है। The transmission electron microscope use to view the thin specimen, यानी कि आप इसके द्वारा बहुत पतली, बहुत पतली स्पेसिमेन का भी स्ट्रक्चर देख सकते हैं, चाहे वो टिश्यू, टिश्यू का सेक्शन हो, हम्म, आप इसे टिश्यू देख सकते हैं, मॉलिक्यूल्स देखते हैं, प्रोटीन देख सकते हैं, लिपिड देख सकते हैं, आप ये सब इसको देख सकते हैं, ठीक। Through which electron microscope pass generating a projection image and transmission electron microscope function like the light microscope. और ये क्या करता है, ये लाइट माइक्रोस्कोप की तरह क्या करता है, फंक्शन करता है। इससे जो है कि जनरेटिंग एक इमेज बनती है प्रोजेक्शन से, जो आप इमेज को देख सकते हैं, ठीक। स्कैनिंग में इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप क्या होता है, यानी कि ये स्कैन करके, स्कैन करके क्या करता है, ये इमेज का फॉर्मेशन करता है। तो scanning microscope is a type of electron microscope. तो जो स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट, स्कैनिंग माइक्रोस्कोप है, ये एक प्रकार का इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है that produce the image of the sample by scanning the surface of with the focus beam of the electron. यानी कि ये जैसे कोई स्पेसिमेन है, ठीक, कोई स्पेसिमेन है, जब उसमें बीम की लाइट यानी कि रे किरणें पड़ती हैं लाइट की, तो क्या करता है उसको वो स्कैन कर लेता है, स्कैन कर लेता है, जिस प्रकार से हमको वो फिगर ड्रा हो जाती है किस पे, स्क्रीन पे, ठीक। आगे बढ़ते हैं। हाँ, this electron microscope produces single that contain information, information about the surface scanning. Electron microscope are widely used in studies of the surface solid object. यानी कि जो ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, आप इसमें सॉलिड, कोई सॉलिड स्ट्रक्चर है, आप उसको आराम से स्कैन करके देख सकते हैं, जो इमेज का फॉर्मेशन करती है, ठीक। यानी कि सबसे मतलब इसका यही है कि आप इसका उपयोग स्कैन, ठीक, सॉरी थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई थी, आगे बढ़ते हैं हम लोग। यानी कि इसका जो स्टडी करते हैं हम लोग, यानी कि ये जो स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, किसी भी स्पेसिमेन को जिसके ऊपर लाइट पड़ती है, ये तुरंत उसको स्कैन कर लेता है और उसके बाद उसका फॉर्मेशन यानी कि उसके इमेज को दिखाता है, ठीक। एप्लीकेशन यानी कि यूज देखते हैं इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का क्या यूज है। तो electron microscope are widely use to, तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का क्या क्या यूज़ है आइए उसको देखते हैं। तो electron microscope are widely used है रिसर्च इंस्टीट्यूट, यानी कि रिसर्च इंस्टीट्यूट जो होते हैं, यानी कि जहाँ पे साइंटिस्ट लोग रिसर्च करते हैं वहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है किसी चीज़ की खोज करने में, ठीक, किसी चीज़ को देखने के लिए, ठीक। पैथोलॉजिकल सेंटर में किया जाता है, ठीक, एकेडमिक इंस्टीट्यूट में देखा जाता है for analyse the different type of molecules, ठीक, माइक्रोब, माइक्रोब्स it is. यानी कि जो एकेडमी होती है, कोई बड़े-बड़े जो कॉलेज होते हैं, डिग्री कॉलेज होते हैं, ठीक, उसमें क्या होता है कि इसका उपयोग क्या करते हैं, एनालाइज करते हैं कि जहाँ पर रिसर्च हो रही है मॉलिक्यूल्स का, माइक्रोब्स का, आरएनए का, प्रोटीन का, इन सब का वहाँ पे देखते हैं कि क्या क्या कंपोजिशन है, यानी कि आरएनए का देख रहे हैं तो उसमें क्या क्या मिला हुआ है, ठीक, प्रोटीन्स कितने हैं, ठीक, न्यूक्लियो, न्यूक्लियस की क्या मात्रा है, तो इन सब का उपयोग वहाँ पे देखने के लिए किया जाता है। तो पहले पॉइंट है Electron microscope is being use today in research laboratory, यानी कि जो इस टाइम है सबसे ज़्यादा उपयोग कहाँ पे किया जा रहा है, रिसर्च लेबोरेटरी में, यानी कि जहाँ पे रिसर्च होता है। Around the world to explore the molecule mechanism of the disease, visualise the three dimension structure of tissue and cell. यानी कि ये क्या करते हैं, ये मॉलिक्यूल्स का, ठीक, सेल्स का और कोई भी चीज़ हो उसका थ्री डायमेंशन यानी कि थ्री डी स्ट्रक्चर बना के दिखाता है। आप उसका मतलब थ्री डी स्ट्रक्चर भी आप उसमें देख सकते हैं, टिश्यू का, सेल्स का, कुछ भी हो आप, ठीक। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Forensic science forensic science use electron microscopic to analyse the, ठीक, क्रिमिनल एविडेंसेस, ठीक, यानी कि जो फॉरेंसिक लैब होती है, फॉरेंसिक लैब में मान लीजिए कोई क्रिमिनल है, उसके एविडेंस को या उसने कोई जुर्म किया हो तो उसका पता लगाने में, ठीक, या फिर मान लीजिए उसने मर्डर ही किया तो उसके हाथों पर अगर उसके फिंगर के निशान पड़ जाते हैं, ठीक, कोई भी मान लीजिए वहाँ से कोई औजार या फिर हथियार मिल जाता है और उसका जब टेस्ट किया जाता तो उससे ये पता लगाया जा सकता था कि लगाया जा सकता है कि वो किसके वहाँ पे फिंगर पड़े हैं, तो उसका उपयोग कहाँ करते हैं, फॉरेंसिक लैब में इसका उपयोग होता है, ठीक। सच जैसे गन शूटर, ठीक, गन शूट जो अगर कोई गन से शूटिंग किया, ठीक, उसका अगर मान लीजिए आपको गन मिल गया तो आप उससे पता लगा सकते हैं। क्लॉथिंग फाइबर्स, जो जो कपड़े होते हैं वो फाइबर के बने होते हैं, अगर उसको टच करते हैं वहाँ पे आपके फिंगर पड़ जाते हैं, आप उसको भी पता लगा सकते हैं। या फिर आप कपड़े को ले जाके देख सकते हैं कि ये किसका कपड़ा है, उसके स्मेल से उसके जो है कि सिक्रेटी यानी कि जो उससे पसीने वसीने उसके निकलते होंगे तो उससे भी पता लग जाता है, ठीक। ऑयल सैंपल से, ठीक, ऑयल सैंपल से भी आप उसका पता लगा सकते हैं। Electron microscope is used to analysing the structure of cell organelles, ठीक, यानी कि जो ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है इसके द्वारा आप सेल ऑर्गेनेल्स का स्ट्रक्चर देख सकते हैं, सेल ऑर्गेनेल्स के स्ट्रक्चर को एनालाइज कर सकते हैं। To the finding the image and their composition, और उसके कंपोजिशन को भी देख सकते हैं। Electron microscope is use the electron microscope is use in analyse the fine structure of amino acid, यानी कि आप इसे अमीनो एसिड के छोटे छोटे स्ट्रक्चर को भी आप देख सकते हैं, न्यूक्लिक एसिड का स्ट्रक्चर देख सकते हैं, प्रोटीन का देख सकते हैं, कार्बोहाइड्रेट का, लिपिड का, इन सब का आप स्ट्रक्चर देख सकते हैं।
Electron microscope is used in identification of different type of diseases, यानी कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से आप डिफरेंट टाइप के डिजीज को देख सकते हैं और डिजीज कॉजिंग वाले फैक्टर को भी देख सकते हैं, यानी कि किसके द्वारा डिजीज कॉज हुआ है। माइक्रोबियल एक्टिविटी को देख सकते हैं, क्या कि, कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो किस प्रकार से अपनी एक्टिविटी देख कर रहे हैं, उसको भी आ सकते देख सकते हैं बाय अदर मीन्स, ठीक, यानी और भी कुछ देख सकते हैं आप उसके बारे में। The structure of virus on their composition analyse the electron microscope. जो वायरस है आप उसका स्ट्रक्चर देख सकते हैं और जो वायरस है वो किन किन चीज़ों से मिलके बना है, ठीक, कैसे कैसे उसकी कंपोजिशन है, किससे कैसे उसकी स्ट्रक्चर है, ठीक, आप इसको भी देख सकते हैं। अगला इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप यानी कि is it is used in identification of neoplastic. आप नियोप्लास्टिक या कैंसरस सेल, जो कैंसरस सेल होती है, जैसे मान लीजिए आपके बॉडी में कैंसर हो गया, अब वो ग्रोथ कर रहा है, ठीक, तो ग्रोथ कर रहा है वो आपके बॉडी में, ठीक, कैंसर तो बढ़ता ही है, तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से वो आपके आ, मतलब सेल के अंदर, आपके बॉडी के अंदर किस प्रकार से वह मतलब अपने आप को फैला रहा है, ठीक। लास्ट पॉइंट है ultra structure of plant and animal cells are analyse by the electron microscope, ठीक, यानी कि आप इस लाइट माइक्रोस्कोप के, सॉरी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के द्वारा प्लांट एनिमल सेल के कंप्लीट पूरी स्ट्रक्चर का आप एनालाइज कर सकते हैं, ठीक। तो ये रही इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, ठीक। अगर आपको इस पीडीएफ अगले यानी कि जैसे ये क्लास हमारी अपलोड होगी YouTube channel पे, इसका लिंक आपको Teligram channel पे भेज दिया जाएगा। वहाँ पे, वहाँ पे लगभग आपको, वहाँ पे आपको चाहे इलेक्ट्रॉन डार्क फील्ड फ्लोरेसेंस यानी कि सिक्स अभी तक जितने मैंने माइक्रोस्कोप पढ़ाए हैं वहाँ पे उसका पीडीएफ प्रोवाइड करवा देंगे, जिससे आप वहाँ से पीडीएफ को एक्सेस कर लेंगे और अपनी जो है कि जो थियरी का एग्जाम होने वाला है BSc 3rd semester का, वहाँ से आप लोग कर सकते हैं, ठीक। पीडीएफ आपको दिखा देते हैं, जो पीडीएफ होगा उस पर लिखा रहेगा unit number five complete PDF application of microscope, यानी कि जो माइक्रोस्कोप का है एप्लीकेशन, जो ये यूनिट है एप्लीकेशन ऑफ माइक्रोस्कोप, इसका कंप्लीट पीडीएफ यहाँ पे होगा। तो इसमें आपको देख सकते हैं प्रिंसिपल ऑफ माइक्रोस्कोप जो मैंने पहली क्लास में ली थी, फिर मैंने टाइप्स ऑफ माइक्रोस्कोप के बारे में पढ़ाया था, यानी कि वहाँ पे मैंने बताया कि माइक्रोस्कोप इस आपके सिलेबस में छः टाइप को दिए हैं, आपको इसको पढ़ना है, जो कौन कौन से light microscope, dark field microscope, Phase contrast microscope, fluorescence microscope, confocal microscope और इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। यानी कि ये छवों के बारे में आपको पढ़ना था, तो मैंने बारी बारी से सभी माइक्रोस्कोप को बारे में बता दिया है, जो लगभग 22 पेज में होगा, 22 पेज में होगा, जो आप देख के और अपनी जो है कि वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, एक्सेस करके टेलीग्राम चैनल से आप एक्सेस कर सकते हैं। और अगर आपको वहाँ पे नहीं मिल रहा है, ठीक, तो टेलीग्राम का लिंक नहीं मिल रहा है, तो आप हमारे WhatsApp number nine five nine eight three zero eight zero four four पे व्हाट्सएप के थ्रू जैसे ही मैसेज करेंगे आपको एक रिटर्न मैसेज मिल जाएगा, जिसके माध्यम से आपको वहाँ पे टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा और वहाँ से आप अपने क्लास यानी पीडीएफ को एक्सेस कर लेंगे। ठीक, तो चलिए ठीक है, मिलते हैं अगले लेक्चर में। अगले लेक्चर में हम एक नई यूनिट के साथ आएंगे जिसका नाम है सेंट्रीफ्यूगेशन, ठीक, जिसमें हम सेंट्रीफ्यूगेशन के बारे में पढ़ेंगे। ठीक, तब तक के लिए चल, ठीक है, मिलते हैं अगले लेक्चर में किसी नए टॉपिक के साथ।